अलो दोस्तों इस वीडियो की जो ट्रिक है वो आपको UPSC का जो प्रेलियम से एक्जाम है उसमें और बाकी जितने भी objective type के जो एक्जाम होते हैं जिसमें history या फिर general awareness या फिर current affairs as a subject पूछा जाता है उसमें आपको काम आएगी तो यह जो छोटी सी ट्रिक है वो यह है कि जो हमारा Indian standard time होता है जिसको IST time बोलते हैं वो जहां से नापा जाता है जो वो line है 82 degree और 30 minute वाली line है वो किन-किन state से पास होती है कौन-कौन से राज्यों से पास होती है तो यह total 5 राज्यों से पास होती है और उसमें कई बार लोगो confusion हो जाता है और वो answer wrong हो जाता है इसके लिए आप छोटी सी ट्रिक याद रख सकते हैं जिसके लिए आप याद रखिए UP in comma तो जो UP है उसके लिए हो गया उत्तरप्रदेश के लिए और उसके बाद जो comma है COMA उसके C से हो गया 36 गर्ड और M से MP यानिकी मध्यप्रदेश, O स से यह जो IST line है Indian Standard Time वाली जो line है वो पास होती है अगर आपको UP in comma याद रखने में लगता है कि तोड़ा सा मुश्किल होगा तो आप दूसरा word याद रख सकते हैं जिसे आप ऐसे याद रखिए MOCA M-O-U-C-A तो अगर आपको यह word याद रहेगा तो इससे भी इसमें सारी जो यह पांचो स्टेट हैं वो इसमें आज आते हैं और इससे आप अपना आंसर दे सकते हैं Thank You